स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी के आपके अपने यूट्यूब चैनल polytechnic star में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग 2023 में जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है उसको देखेंगे। टोटल इसमें 80 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम के तरह हूबहू पूरा वही क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो चलिए हम लोग उस प्रश्न को देखते हैं जो कि बार बार पूछा गया है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहला प्रश्न से। वो यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिणत करता है यानी कि चेंज करता है? ऑप्शन नंबर ए है ध्वनि ऊर्जा, बी है विद्युत ऊर्जा, सी है सौर ऊर्जा, डी है इनमें से कोई नहीं। देखिए 2017 में पूछा गया तो डायनेमो जो है किसी भी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। दूसरा नंबर प्रश्न देखिएगा और जवाब दीजिएगा। घरे घरों में विद्युत से दुर्घटना किसके कारण होती है? ऑप्शन नंबर ए फ्यूज तार, बी शॉर्ट सर्किट, सी है उच्च धारा प्रवाह से, डी है इनमें से कोई नहीं। अगर आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब से कर लीजिएगा। देखिए 2017 में पूछा हुआ प्रश्न है। तो घरों में विद्युत से दुर्घटना किसके कारण होता है? तो short circuit, option number B याद रखिएगा। शॉर्ट सर्किट के द्वारा घरों में जो है क्या होता है, विद्युत से दुर्घटना होती है। फ्री पीडीएफ नोट्स के लिए व्हाट्सएप ग्रुप अवश्य ज्वाइन कर लेना है। तीसरा नंबर प्रश्न, विद्युत फ्यूज बचाता है। ऑप्शन नंबर ए अतिभारण में बाट बटने वाली उच्च धारा के खतरा से, बी है लघुपतन में बटने वाली उच्च धारा के खतरा से, सी है ए एवं बी दोनों से, डी है इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग बताइएगा कि विद्युत फ्यूज आखिर हम लोग को किस चीज़ से बता बचाता है। तो तीसरा नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। लघु पतन में बटने वाली उच्च धारा के खतरों से हमें जो है फ्यूज बचाता है। ये पूछा हुआ प्रश्न 2015 का प्रश्न है। इसी तरह के प्रश्न सारे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग चौथा नंबर प्रश्न देखेंगे। विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है? देखिए फ्यूज पूछा कि विद्युत फ्यूज जो है धारा के किस प्रभाव पर कार्य करते हैं। ऑप्शन नंबर ए है उष्मीय, बी है चुंबकीय, सी है रासायनिक, डी है इनमें से कोई नहीं। तो विद्युत फ्यूज जो है धारा के उष्मीय प्रभाव पर कार्य करते हैं। ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। पांच नंबर प्रश्न देखिए, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को हम लोग क्या कहते हैं? जो धारा विद्युत उत्पन्न करता है उसे हम लोग आखिर क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए जनित्र, बी गैल्वेनोमीटर, सी अमीटर, डी है विद्युत मोटर। देखिए 2012, 13, 14 सब में पूछा हुआ है। तो जो जो युक्ति विद्युत धारा को उत्पन्न करता है उसे हम लोग जनित्र या जनरेटर बोलते हैं। ठीक है, जनित्र या जनरेटर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं। देखिए बिहार मॉडल आपके क्वेश्चन है, घरेलू विद्युत परिपथ में फ्यूज लगाया जाता है किस तरह से? ऑप्शन नंबर ए विद्युत धनमय तार में, बी है उदासीन तार में, सी है ए और बी दोनों में, डी है इनमें से कोई नहीं। तो घरेलू परिपथ में जो है विद्युत फ्यूज लगाया जाता है विद्युत धनमय तार में। ठीक है, सात नंबर प्रश्न देखिए कि यदि किसी नरम लोहे को धारावाही कुंडली में गर्म करा दिया जाए तो क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए सामान्य चुंबक, बी विद्युत चुंबक नहीं बनेगा, और सी डी ऑप्शन है कि बनने वाला चुंबक चुंबकीय गुण प्रदर्शित नहीं करेगा। 2014 का क्वेश्चन है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए और आपके एग्जाम में डायरेक्ट यही प्रश्न छपने वाला है, तो तेजी में सभी लोग जवाब देते रहिए। ठीक है, तो सात नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, विद्युत चुंबक। कोई नर्म लोहे को धारावाही कुंडली में अगर गर्म करते हैं तो वह विद्युत चुंबक की तरह दर्शाता है। आठ नंबर प्रश्न देखिए, एक किलोवाट घंटा एक यूनिट कितने के बराबर हो जाता है? ऑप्शन नंबर ए है छत्तीस सौ जूल, बी है तीन दशमलव छः इंटू दस के पावर छः जूल, सी है छत्तीस सौ छत्तीस इंटू दस के पावर छः जूल, डी है थ्री पॉइंट सिक्स इंटू दस, sorry three point six zero छत्तीस इंटू डबल जीरो। तो ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, three point six into ten to the power six joule होता है एक किलो वाट घंटा एक यूनिट या three point six into ten to the power six unit. देखिए 2015 में भी पूछा है, 2021 में भी पूछा है, ठीक है, तो याद कर लीजिए सभी इस प्रश्न को। नौ नंबर प्रश्न देखिए, हमारे घरों में जो विद्युत सप्लाई होती है क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए 220 वोल्ट पर दिष्ट धारा, बी है 12 वोल्ट पर दिष्ट धारा, सी है 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा और डी है 12 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा होती है। तो 220 वोल्ट पर हम लोग के घरों में जो है प्रत्यावर्ती धारा सप्लाई होता है। चलिए 18 नंबर प्रश्न हम लोग देखते हैं, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या है? तो टेस्ला इसका यूनिट हो जाएगा। चुंबकीय क्षेत्र की जो मात्रा होती है टेस्ला होती है। ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए, घरों में विद्युत सप्लाई होता है। ऑप्शन नंबर ए है 220 हर्ज 50 वोल्ट, बी है 50 हर्ज 220 वोल्ट, सी है 100 हर्ज 220 वोल्ट और डी ऑप्शन है 20 हर्ज 220 वोल्ट। तो हमारे घरों में जो विद्युत सप्लाई होती है 50 हर्ज पर 220 वोल्ट, 50 हर्ज फ्रीक्वेंसी रहता है और 220 वोल्ट रहता है, ठीक है। बारह नंबर प्रश्न, किसी वृत्ताकार कुंडली में फेरों की संख्या बढ़ा दी जाए और विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो उत्पन्न क्षेत्र का परिमाण क्या होता है? ऑप्शन नंबर एक फेरे की अपेक्षा कम होगा, बी बढ़ जाएगा, सी है पूर्ववत रहेगा, डी विपरीत दिशा में होगा। तो किसी वृत्ताकार कुंडली में अगर फेरों की संख्या बढ़ा देते हैं तो विद्युत धारा की जो प्रवाहित होती है वह बढ़ जाता है। ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। तेरह नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति कितनी होती है? जो हमारे इंडिया में प्रत्यावर्ती धारा की जो आवृत्ति की, ऑप्शन नंबर ए सौ हर्ज, बीस चालीस हर्ज, सी पचास हर्ज, डी साठ हर्ज। तो पचास हर्ज याद रखिएगा, पूछा हुआ ये प्रश्न है। देखिए चौदह नंबर प्रश्न, किसी परिनालिका के भीतर सभी बिंदुओं पर चुंबक क्षेत्र क्या होता है? भीतर बताना है। ऑप्शन नंबर ए समान होता है, बी असमान होता है, सी ए एवं बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो कोई भी परिनालिका के भीतर सभी बिंदुओं पर चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? तो समान होता है। ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न, प्रत्यावर्ती धारा कितने समय बाद अपना दिशा जो है उत्क्रमित करती है? ऑप्शन नंबर ए है एक बट्टा एक सौ सेकेंड, बी है एक बट्टा पचास सेकेंड, सी है एक बट्टा सौ सेकेंड, डी है एक बट्टा एक हज़ार सेकेंड। तो एक बट्टा एक सौ सेकेंड याद रखिएगा, ठीक है। सोलह नंबर प्रश्न, फ्ले फ्लेमिंग के दाएं दाईं हथेली नियम से पता किया पता किया जा सकता है किस चीज़ का? तो हम लोग प्रेरित धारा की दिशा को पता करते हैं। ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, किसको? तो प्रेरित धारा की दिशा को। नेक्स्ट सत्रह नंबर प्रश्न देखिएगा, किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र क्या हो जाता है? तो कोई भी धारावाही के नीचे परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? सभी बिंदुओं पर समान होता है। अठारह नंबर प्रश्न देखिएगा, कोई भी इलेक्ट्रॉन्स किसी चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत प्रवेश करता है तो इलेक्ट्रॉन पर आरोपित बल की दिशा क्या होती है? भीतर की ओर आते हुए, ठीक है। उन्नीस नंबर प्रश्न, जब चुंबकीय बल रेखाएं काफी आसपास होती है तब वह चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? अधिकतम हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी। बीस नंबर प्रश्न देखिए, एसी मोटर की कुंडली के दोनों सिरा पर क्या होता है? तो अर्धवलय होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, डीसी मोटर के दोनों सिरा पर क्या होता है? डीसी मोटर के तो अर्धवलय भी होता है। एसी मोटर और डीसी मोटर दोनों के अर्ध सिरा पर अर्धवलय होता है। बाईस नंबर प्रश्न, किसी चुंबक के चारों ओर वह क्षेत्र जिसमें बल्ब का संसूचन किया जा सकता है क्या कहलाता है? तो चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है, ठीक है। तेईस नंबर प्रश्न देखिएगा, चुंब विद्युत चुंबकीय प्रेरणा की खोज किसने की थी? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। विद्युत चुंबकीय प्रेरणा की खोज फैराड ने किया था, इस बार पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। नेक्स्ट, मानव के दो महत्वपूर्ण अंग कौन-कौन है जिनमें चुंबकीय क्षेत्र का उत्पन्न होना आवश्यक है? हृदय और मस्तिष्क में हमारे चुंबकीय क्षेत्रों का जो है उत्पन्न होना क्या है? तो आवश्यक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, घरेलू वायरिंग में तीन तार होती है, विद्युत धन में उदासीन और भू संपर्कित। इन तारों का रंग क्रमशः किस प्रकार से होता है? तो विद्युत धन में जो तार होता है उसका रंग लाल होता है और उदासीन का काला और भू संपर्कित का हरा। याद रखिएगा, ये प्रश्न पूछा हुआ प्रश्न है। देखिए छब्बीस नंबर प्रश्न, डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो डायनेमो से हम लोग प्रत्यावर्ती धारा प्राप्त करते हैं। सत्ताईस नंबर प्रश्न, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को हम लोग क्या बोलते हैं? तो जनित्र बोलते हैं। 2017 में पूछा हुआ प्रश्न, याद रखिएगा। अट्ठाईस नंबर प्रश्न देखिए, एक विद्युत बल्ब 100 वोल्ट 100 वाट अंकित है, इसके फिलामेंट का प्रतिरोध क्या हो जाएगा? प्रतिरोध बताना है। देखिए प्रतिरोध बताना है तो चार सौ चौरासी ओम हो जाता है। फार्मूला आप लोग पढ़े होइएगा, P equal to V I, ठीक है, वी आई फार्मूला पढ़े होइएगा, एक फार्मूला पढ़े होगा वी आई टी, ठीक है, तो इस फार्मूला पे बनाइएगा बन जाएगा चार सौ चौरासी ओम, इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट, एक किलो वाट घंटा व्यवहारिक मात्रा क्या होता है? तो यूनिट उसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, बिजली का फ्यूज तार बना होता है किस चीज़ का? तो यह तांबे का बना होता है बिजली का फ्यूज। इकतीस, एक जूल का मान कितना होता है? तो जीरो दशमलव दो चार कैलोरी या फोर पॉइंट टू रहेगा तो वो मारिएगा, ठीक है। बत्तीस नंबर प्रश्न, बल्ब के तंतु बनाने में टंगस्टन का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि इसका गलनांक जो है तैंतीस सौ अस्सी डिग्री है, ठीक है, तैंतीस सौ अस्सी डिग्री। तैंतीस नंबर प्रश्न, लंबाई बढ़ने पर तार का प्रतिरोध क्या हो जाता है? प्रतिरोध भी बढ़ जाता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा R is equal to rho L by A, ये फार्मूला। तो ये आर जो होता है रेसिस्टेंस, प्रतिरोध जो होता है लंबाई के समानुपाती होता है। अगर प्रतिरोध बढ़ेगा तो लंबाई भी बढ़ेगा।
नेक्स्ट, प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है। पैंतीस नंबर प्रश्न, एक मेगा एम्पियर बराबर होता है दस के पावर माइनस छः एम्पियर का। छत्तीस नंबर प्रश्न, विभवांतर किसमें गति प्रदान करने का काम करता है? तो इलेक्ट्रॉन में, याद रखिएगा। देखिए एक मेगा एम्पियर कितना होता है तो ये या, याद कर लीजिएगा जरूर, दस के पावर सॉरी दस के पावर माइनस छः, ऑप्शन नंबर ए हम बोल दिए थे, गलती किए थे। तो एक मेगा एम्पियर जो होता है दस के पावर माइनस छः। विभवांतर माप कि, किसमें गति प्रदान करने का काम करता है? तो इलेक्ट्रॉन में। सैंतीस, किसी चालक में उत्पन्न ऊष्मा अनुक्रमानुपाती किसके होता है? तो धारा के वर्ग के, ऑप्शन नंबर बी। अड़तीस, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तब गतिशील कण क्या? तो 2021 में पूछा हुआ प्रश्न है, तो इलेक्ट्रॉन होता है। उनचालीस, एक कूलम्ब आवेश के लिए इलेक्ट्रॉनों की संख्या छः दशमलव दो पाँच इंटू दस के पावर अठारह इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन नंबर ए। चालीस नंबर प्रश्न, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब से कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। अगर प्रतिरोध आर है और परिपथ दो सेकंड में आई विद्युत धारा प्रवाहित हो रही तो उत्पन्न ताप का मान क्या होगा? तो H equal to I square R T formula होता है। इकतालीस, किसी विद्युत स्रोत द्वारा परिपथ में निवेशित शक्ति का मान क्यू होगा, जब क्यू आवेश विभवांतर पर टी सेकंड तक प्रवाहित होगा तो क्या होता है? वी आई, वी आई, ठीक है। बयालीस नंबर प्रश्न देखिए, यदि चांदी का तार का ताप बढ़ाया जाए तो उसका प्रतिरोध क्या होता है? बढ़ जाता है। देखिए ताप बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा। तैंतालीस, अर्धचालक का ताप बढ़ने पर उसका प्रतिरोध क्या होता है? तो स्थिर रहता है। अर्धचालक को अगर ताप बढ़ाएंगे हम लोग तो स्थिर रहता है। चौवालीस नंबर प्रश्न, इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है? तो एक दशमलव छः इंटू दस के पावर उन्नीस कूलम्ब। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। फ्री पीडीएफ नोट्स के लिए व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन कर लीजिएगा। ये नंबर है मेरा, डिस्क्रिप्शन में भी नंबर लिंक दोनों मिल जाएगा। व्हाट्सएप और टेलीग्राम दोनों ज्वाइन कर लेना है। तो हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में। आप लोग का एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। Thank you.